हलो नमस्कार फ्रैंड्स मैं रभी एक और बार आप सब लोगों का फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ ये वीडियो के अंदर दोस्तों हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में कि निफ्टी क्या कर सकती है नेक्स्ट विक के अंदर उसका पूरा जो एनलिसी से वो हम करेंगे चार्ट के उपर जैसे कि आप जानते हो आद जो है वो बहुत ही बड़िया खुशिका दीन है क्योंकि नाया हाई लगा है सबसे बड़ी बात क्लूजिं के अंदर देख सकते हैं और यह जो लेवल है दोस्तो वह आपको जैसे हमने पिछले वीडियो के अंदर भी बात के थी कि बढ़िया जो है वो 16,000 के उपर भी हम जा सकते पहले बात कर लेते हैं सपोर्ट के उपर तो जो टंबर वन सपोर्ट रहेगा दोस्तों वो रहेगा अब यहां से 15,396 के आसपास परला इंपोर्टन सपोर्ट है वो अगर टूपता है तो 15,272 का जो लेवल है वहां पर हमें ध्यान देना है और फिर दोस्तों मैं आपको एक रेंज जो है वो बता रहा हूँ ये रेंज के उपर जो है वो आपको ध्यान रखना है अब जो हमा 15,040 से 15,045 की जो रेंज है दोस्तों ये रेंज अब अमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टन रहेगी अगर ये रेंज जो है वो तूटती है और उसके नीचे अगर हम सस्टेन करते हैं तो फिर इसके अंदर जो है वो फिर से गिरावट हो सकती है ठीके होना जरूरी है 15,050 के नीचे 40 के नीचे दो तिन दिन अगर ये रुपता है वहाँ पर तो फिर यहां से हम मान सकते हैं कि एक डबल टॉप का फॉर्मेशन जो है वो बन सकता है possibility के बात है otherwise दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है इसका चार्ट देखके कि हम जो है वो एक बार यहां से उपर जाएंगे उपर कहां तक जा सकते हैं अभी यहां अब आप देख रहे हैं दोस्तों All Time High के उपर अभी हम खड़े हैं तो अब यहां से उपर जाने के जो चान से वह अगर हम बात करें उसके बारे में तो पहला जो लेवल है दोस्तों वह आता है 15,900 के आस पा उससे उपर अभी हम बात नहीं करेंगे maximum अगर हम यहां से उपर जा सकते current situation के बात कर रहा हूँ तो 16,900, 17,000 के आसपास फिर वहाँ जाके देखना पड़ेगा क्या situation है बाकि जो level अभी हमने बताए 3 level हमें जान में लेने है 15,900, 16,300 और 16,900 से 17,000 के आसपास अगर वह लेवल फिर काटता है अच्छी तरीके से वाल्यूम के साथ तो फिर वहाँ पर उसके बारे में हम discussion करेंगे जब हम उस week के अंदर वीडियो बनाएंगे उसके बारे में बात करेंगे तो हम उसकी भी चर्चा करेंगे ठीक है तो overall trend दोस्तों positive है last week में मिले थे उसनाएं भी बात की थे हमने कि जो short cover वाले जो दोस्ते वो थोड़ा द्यान रखना short जो कर रहे मार्केट के अंदर और अब भी बता रहा हो अगर किसी के पास short है तो आप थोड़ा सा द्यान रखना अगर short है तो आप अपने आपको hedge कर लेना बाकि यहां से short करना थोड़ा सा risk हो सकता है क्योंकि यहां से बढ़िया उपर की एक जो तेजी है वो देख सकते हैं और Monday को last जो है वो डेबी रहेगा मन्त का expiry तो हो चुकी है तो खतम हो जाए उसके बाद नयामत कैसे start करता है कहाँ पर open हो करता है वो अचारी चीजे जो है वो दोस्तो depend करेगी लेकिन यह जो है वो आप थोड़ा ध्यान रखेगा ठीक है तो यह support range आपको ध्यान में रखनी है और उपर को जिल लेवल बताए हमने वो लेवल को जो है वो आपको जान में रखना है दोस्तो क्या आप पूरे तीन महिने तक नेचरल गेज, सिल्वर, गोल, निकल, कॉपर, क्रूड आयल, स्टॉक के फ्यूचर और निफ्टी बैंक निफ्टी में लाइव अपडेट पाना चाहते हो तो आज ही सब्सक्राइब करें ओनलाइन केंडल स्टी पैटरन कोर्स जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा वो लिंक आप ओपन करोगे आपको गुगल प्ले स्टॉर के उपर ले जाएगा दोस्तों और वहाँ से आप जो है वो हमारी application डाउनलोड कर सकते हो जिसका नाम है profitable trading strategy वो application डाउनलोड करते ही आपको application के उपर store का option मिलेगा store store वहाँ से आप जो है वो हमारा ये course subscribe करते हो तो पूरे 3 महिने तक live update भी मिलेंगे और साथ में आपको learning भी मिलेगा मतलब learning और earning का बहुत ही बढ़िया combination है दोस्तों price आपके सामने है link नीचे description के अंदर है आज ही subscribe करें और benefit उठाए